Hello my friends, welcome to education point Bhopal. तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? आज अपन जो Numerical सीरीज चल रहा था उसी को क्या करेंगे फ्रेंड, कंटिन्यू करेंगे। आई होप आपने इससे पहले के लेक्चर्स को अच्छे से देखा होगा, ताकि आपका एक अच्छा सा रिकॉल बन गया होगा, ताकि अपन अब नए टॉपिक की तरफ चल सकें। तो चलिए पहले मैं थोड़ा सा आपको नए टॉपिक के बारे में बता दूं, फिर थोड़ा सा रिकॉल करके अपन टॉपिक को क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो देखिए अपन का जो नया टॉपिक है वो है कॉम्बिनेशन ऑफ बार्स। बार्स मतलब फ्रेंड ये होता है ना सरिया, कि ये सरिया का कैसा कॉम्बिनेशन हो सकता है। तो जो सबसे पहला कॉम्बिनेशन होता है वो होता है सीरीज़ में। देखिए एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तो ऐसे वाले को कहते हैं वेरिंग सेक्शन। इस पर अपन पार्टिकुलरली एक एक पे बात करेंगे, बस आप अभी ध्यान रखो कि कॉम्बिनेशन ऑफ बार्स को दो तरीके से कर सकते हैं, पहला सीरीज़ और दूसरा पैरेलल। तो सीरीज़ को बोलते हैं फ्रेंड अपन वेरिंग सेक्शन, और पैरेलल को क्या बोलते हैं, कंपोजिट सेक्शन। देखिए यहाँ पे एक स्टील का बार लगा हुआ है और एक कॉपर का बार लगा हुआ है, दोनों ही क्या है, पैरेलल है। तो आज अपन टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ये वेरिंग सेक्शन अपन क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो आप इसको नोट कर लेना, ठीक है, कि अपन को दो चीज़ें पढ़नी है। अभी इस पर मान के चलिए कम से कम अपन को तीन से चार क्लास लगेगा, और फिर उसमें भी अपन को तीन से चार क्लास लगेगा फ्रेंड। थोड़ा सा रिकॉल कर लो कि अपन ने अब तक क्या क्या पढ़ा था। रिकॉल में सबसे पहला फॉर्मूला अपन ने पढ़ा था स्ट्रेस, जो क्या था, लोड अपॉन एरिया। दूसरा क्या पढ़ा था बच्चों, स्ट्रेन, जो कि है डेल एल अपॉन एल। और तीसरा क्या है बच्चों, तीसरा है आपका इलास्टिसिटी, जो क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। और चौथा होता है आपका डेल एल, मतलब कि change in length P L upon A. तो बस मैंने आपको ये थोड़ा टॉपिक और थोड़ा सा रिकॉल करवा दिया, ठीक है। अभी तो अपन इस पर थ्रोली पढ़ेंगे कि वेरिंग सेक्शन में क्या होता है और कंपोजिट सेक्शन में क्या होता है फ्रेंड। तो यार आपको पता है कि अपन सोम इतने अच्छे से पढ़ रहे हैं, लेकिन अभी तक सब्सक्रिप्शन हमारा पाँच सौ ही शायद हुआ है, उससे ज़्यादा क्रॉस भी नहीं कर पा रहा। तो यार प्लीज़ शेयर करो ताकि अपना सब्सक्रिप्शन एक हज़ार हो जाए, ताकि मैं लाइव क्लास ले पाऊँ। एक ही बात मैं कितनी बार बोलूँ अच्छा नहीं लगता फ्रेंड। अगर आप भी करोगे हमारे लिए काम तो मैं भी आपके लिए बहुत अच्छे से कर पाऊँगा। आपको ही पता है कि सोम का वेटेज क्या और कितना टफ सब्जेक्ट है ये। खैर चलिए कोई बात नहीं, अपन स्टार्ट करते हैं। आप इसे नोट करो, फिर अपन ये पहला टॉपिक अच्छे से बात करते हैं सीरीज़ का। चलिए फ्रेंड, तो अपन सबसे पहले पढ़ेंगे सीरीज़ कॉम्बिनेशन, जिसका नाम क्या है दोस्तों, जिसका नाम है एनालिसिस ऑफ बार और वेरिंग सेक्शन। मतलब जो सेक्शन है उसका वो क्या करेगा, वेरी करेगा। वेरी मतलब कि या तो बड़ा हो सकता है या तो छोटा हो सकता है, ठीक है फ्रेंड। चलिए आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, समझे। मैं यहाँ पे फिगर ड्रॉ कर रहा हूँ और आपको बस थोड़ा सा यहाँ पे कंसंट्रेट करना और चीज़ों को समझना है। मान लीजिए कि एक बार ये है, ये आपका एक बार है, इसको अपन ने एक दूसरे बार से जोड़ा ये, ठीक है, और ये जुड़ा हुआ है किसी तीसरे से। ये तीन ले लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, चार पाँच भी हो सकता है। ठीक है फ्रेंड, मान लो कि ये जो इसको मान लो सेक्शन वन, इसको मान लो सेक्शन टू, इसको मान लो सेक्शन थ्री। ठीक है, मतलब तीन बार को क्या किया अपन ने आपस में जोड़ा। जैसे कि मान लो कि एक बार ये है, ठीक है, दूसरा बार ये, और एक और बार होता है उसको क्या किया अपन ने इसमें जोड़ा है। लेकिन सबकी मोटाई क्या है, अलग अलग है, मतलब सबका डायमीटर क्या है फ्रेंड, अलग अलग है। ठीक है, और लंबाई भी क्या है, अलग अलग। तो आप मान लो कि पहले वाले की लंबाई है एल वन, दूसरे वाले की लंबाई है एल टू और तीसरे वाले की लंबाई है एल थ्री। ठीक है फ्रेंड, इसकी डायमीटर है डी वन, दूसरे वाले की डायमीटर है डी टू और तीसरे वाले की डायमीटर है डी थ्री। ठीक है फ्रेंड, मतलब ये अलग अलग लंबाई और अलग अलग डायमीटर का है। अब अगर इस पे अपन क्या करते हैं दोस्तों, लोड लगाते हैं। अब अगर क्या करते हैं, इस पे लोड लगाते हैं, ठीक है, तो इसमें क्या होगा बच्चों, इसमें ये होगा कि आप देखोगे कि ये क्या करेगा, डिफॉर्म करेगा। लेकिन एक बात याद रखना, ये तीनों इक्वल डिफॉर्म नहीं करेगा, ये तीनों अलग अलग डिफॉर्म करेगा। ऐसा नहीं ये कुछ हो सकता है ज़्यादा फैले, हो सकता है ये कम फैले, और हो सकता है ये सबसे ज़्यादा फैले। वो डिपेंड करता है इसका बिहेवियर कैसा है, इसका नेचर कैसा है और ये मटेरियल कौन सा इसमें यूज़ हो रहा है। ठीक है, तो आपको ये पता चला कि हाँ तीनों अलग अलग डिफॉर्म होगा। तो अगर अपन को इसका निकालना हो चेंज इन लेंथ, अगर हमें इसका निकालना क्या हो फ्रेंड, चेंज इन लेंथ निकालना हो कि कितना टोटल चेंज इन लेंथ होगा। अगर हमें इसमें निकालना है कि total change in length, total change in length किसमें टोटल कितना चेंज इन लेंथ होगा, ठीक है, तो तुम क्या बोल सकते हो कि change in length in one, change in length in one, कि वन में जो चेंज इन लेंथ हो रहा है plus change in length in two, जो दूसरे में चेंज इन लेंथ हो रहा है, plus change in length in three. मतलब फ्रेंड इसमें जितना चेंज हो रहा है, इसमें जितना चेंज हो रहा है और इसमें जितना चेंज हो रहा है, अगर अपन इस तीनों को ऐड कर दें तो अपन को टोटल चेंज इन लेंथ निकल जाएगा। यही इसका क्या है बच्चों, कंसेप्ट है। कंसेप्ट क्या है कि तीनों ही सेक्शन का अगर आप चेंज इन लेंथ को ऐड करते हो तो आपको टोटल चेंज इन लेंथ मिल जाएगा। तो अपन क्या लिखेंगे इसको, अपन लिखेंगे कि del L is equals to del L one change in length in one, del L two change in length in two, del L three. ठीक है, तो ये आप इसको नोट कर लो। इस पे अपन को डिफरेंट डिफरेंट तरीके का पढ़ना है। अभी अपन क्या करते हैं, सिंपल क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद जब पढ़ेंगे तो देखेंगे कि हर सेक्शन पे लोड क्या हो रहा है, अलग अलग लगेगा, तो वो अपन आगे पढ़ेंगे। अभी बस इसको आप नोट कर लो। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि total change in length, change in length in one, change in length in two and change in length in three. आप इसे नोट करो, फिर अपन इस पर numerical करते हैं।
चलिए फ्रेंड, पहला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे भी होगा। आप सबसे पहले इस क्वेश्चन को नोट कर लो। नोट करने के बाद दो बार पढ़ो, उसके बाद आप वीडियो को क्या करना, कंटिन्यू करना। ठीक है फ्रेंड, चलिए मैं मान रहा हूँ कि आपने क्वेश्चन को नोट भी कर लिया और दो बार पढ़ भी लिया। देखो लंबा क्वेश्चन है, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन कोई बात नहीं, अपन को इस क्वेश्चन से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो टाइम लगता है तो लगने दो, अपन क्या करेंगे इस क्वेश्चन से सीखेंगे। आइए देखते हैं। कह रहा है friend, an axial pull of three five triple zero newton, मतलब पैंतीस हज़ार न्यूटन का कोई क्या लग रहा है, एक्सियल पुल मतलब टेंसाइल पुल, मतलब मैंने बताया था ना आपको, खींच रहा है, ठीक है। तो एक टेंसाइल फोर्स लग रहा है, तो अपन को यहाँ से पता चल गया कि P कितना लग रहा है फ्रेंड, पैंतीस हज़ार न्यूटन का, ठीक है। प्लस क्यों लिया, क्योंकि पुल आपको पता है क्या होता है दोस्तों, पुल होता है आपका टेंसाइल। आगे बढ़ते हैं। एक्टिंग ऑन ए बार, किसी बार पे ये लग रहा है, कंसिस्टिंग ऑफ थ्री लेंथ, उस पे उस बार के कितने लेंथ है, तीन लेंथ है, शोन इन द फिगर, जो फिगर में आपको दिया गया। देखिए आपको फिगर यहाँ पे दिया हुआ है ना, चलिए ठीक है। इफ यंग मॉडुलस, कह रहा है यंग मॉडुलस, यंग मॉडुलस क्या होता है दोस्तों, यंग मॉडुलस मैंने आपको बताया था वो होता है इलास्टिसिटी। तो आपको यहाँ पे इलास्टिसिटी दिया हुआ है कितना, 2.1 point one into ten to the power five newton पर एम एम स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है determine stress in each section, हर एक सेक्शन पे देखिए सेक्शन वन है, सेक्शन टू है, सेक्शन थ्री है। तो कह रहा है दोस्तों कि हर एक सेक्शन में आप क्या बताओ, स्ट्रेस बताओ। और एक बात बोल रहा है दूसरा, total extension of the bar. तो मैंने आपको एक्सटेंशन का मतलब क्या बताया था दोस्तों, मैंने आपको एक्सटेंशन का मतलब बताया था मेरे दोस्तों कि इलोंगेशन होता है, ठीक है। एक्सटेंशन को अपन क्या बोलते हैं, इलोंगेशन या तो चेंज इन लेंथ। तो आप ध्यान देना, ठीक है, कि एक्सटेंशन का मतलब क्या होता है दोस्तों, इलोंगेशन भी हो सकता है और दूसरा क्या होता है, चेंज इन लेंथ। इसका मतलब ये है कि अपन को टोटल चेंज इन लेंथ निकालना है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन का ओवरव्यू ऐसा है दोस्तों, ओवरव्यू कुछ ऐसा है कि तीन सेक्शन आपस में ऐसे जुड़े हुए हैं, इस पे क्या लग रहा है, लोड लग रहा है, इस पे क्या लग रहा है, लोड लग रहा है। तो आपको हर एक सेक्शन में स्ट्रेस बताना है कि पहले वाले सेक्शन में क्या स्ट्रेस होगा, दूसरे वाले सेक्शन में क्या स्ट्रेस होगा और तीसरे वाले सेक्शन में क्या स्ट्रेस होगा। और एक चीज़ बताना है इसमें कि total extension of the bar कितना होगा। टोटल एक्सटेंशन मतलब क्या दोस्तों, कि कितना टोटल चेंज इन लेंथ होगा। तो आई होप क्वेश्चन आपको समझ में आया हो, तभी आप आगे बढ़ना, वरना वीडियो को फिर से एक बार देखना, क्योंकि क्वेश्चन जब तक समझ में ना आए तो उसका मतलब ही नहीं बनता आगे बढ़कर। चलिए, तो सबसे पहला काम हमारा क्या होता था दोस्तों, सबसे पहला काम हमारा होता था कि अपन क्या करते थे, डाटा को बाहर निकालते थे। आइए अपन वही करेंगे। उसके बाद क्या करते थे फ्रेंड, डाटा को बाहर निकालने के बाद अपन क्या करते थे, उसको इक्वल करते थे। चलिए, तो क्या मैं बोल सकता हूँ इसे लेंथ वन, एल वन बोल सकता हूँ दोस्तों। तो एल वन कितना है आपका, ट्वेंटी सेंटीमीटर। देखिए ये लंबाई, फर्स्ट सेक्शन की लंबाई को क्या बोलेंगे, एल वन।
एल टू क्या हो जाएगा बच्चों, ट्वेंटी फाइव, क्योंकि दूसरे सेक्शन वाले को बताया था मैंने आपको लंबाई, और तीसरे सेक्शन की लंबाई को अपन क्या बोलेंगे, L three twenty two centimetre. ठीक है, थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं। देखो यहाँ पे दिया हुआ टू सेंटीमीटर डाया, डाया मतलब क्या बच्चों, डायमीटर, डाया मतलब क्या बच्चों, डायमीटर। तो पहले सेक्शन के डायमीटर को अपन लिखेंगे डी वन, जो कि कितना है, जो है टू सेंटीमीटर। दूसरे सेक्शन के डायमीटर को लिखेंगे अपन डी टू, जो कि है थ्री सेंटीमीटर, और तीसरे सेक्शन के डायमीटर को लिखेंगे डी थ्री, जो है फाइव सेंटीमीटर। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा मेरी बात कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। ठीक है, तो पहले सेक्शन की लंबाई को एल वन, डायमीटर को डी वन, दूसरे सेक्शन की लंबाई को L two, diameter D two, और तीसरे सेक्शन की लंबाई को एल थ्री और डायमीटर D three my friend. ठीक है, उसके बाद हमारा काम क्या होता था, उसके बाद हमारा काम होता था कि यूनिट को कन्वर्ट करना और सभी को सेम यूनिट में ले आना। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आइए देखते हैं। देखिए ये न्यूटन में है, ठीक है, इलास्टिसिटी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर है, तो मैं चाहूँगा कि सब मिलीमीटर में ही हो जाए। तो देखिए सेंटीमीटर को मिलीमीटर में बदलने के लिए आप क्या कीजिए, टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी है तो ये हो जाएगा दो सौ मिलीमीटर, ये ट्वेंटी फाइव है तो ये हो जाएगा टू फिफ्टी मिलीमीटर, और ये ट्वेंटी टू है तो ये हो जाएगा two twenty millimetre. I hope आपको ये समझ में आया होगा, क्योंकि अगर सेंटीमीटर को आपको मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है तो आप टेन से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ट्वेंटी हो गया टू हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव हो गया टू फिफ्टी, ट्वेंटी टू हो गया टू ट्वेंटी। ठीक है दोस्तों, ये काम आप यहाँ भी करेंगे। टू सेंटीमीटर है मतलब इसको लिख सकते हैं ट्वेंटी एम एम, दस से मल्टीप्लाई कर दिए। थ्री सेंटीमीटर है इसको लिख दिए थर्टी एम एम, और इसको लिख देंगे फिर अपन फिफ्टी एम एम। देखो ma'am millimetre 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 square newton और न्यूटन। ठीक है दोस्तों, चलिए तो आप ध्यान रखिए कि आपको सबसे पहले क्या निकालना है, स्ट्रेस निकालना है। ठीक है, तो क्या आप स्ट्रेस का फॉर्मूला बता सकते हैं क्या होता है? ये होता है ना P upon A, load upon area. चलिए लोड तो पता है अपन को, लेकिन एरिया पता नहीं है, तो अपन क्या करेंगे, बारी बारी एरिया निकाल लेंगे। क्या निकालेंगे, बारी बारी एरिया निकाल लेंगे ताकि स्ट्रेस हमारा आसानी से निकल जाए। पहले सेक्शन वन का एरिया, फिर सेक्शन टू का एरिया, फिर सेक्शन थ्री का एरिया। तो चलिए उसको फाइंड आउट करते हैं अपन। थोड़ा लंबा क्वेश्चन जाएगा लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है, आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही ना दोस्तों, नहीं पढ़ोगे तो क्या करोगे। चलिए सबसे पहले अपन निकाल लेते हैं एरिया for section one, section one का एरिया क्या होगा। तो इसको डिनोट करते हैं ए वन से। मैंने बोला था ना कि जब भी डायमीटर होगा तो आप क्या लिखेंगे formula, pi by four D square. तो यहाँ पे डायमीटर डी वन लेंगे तो pi by four D one square. चलिए ये आपका हो जाएगा एरिया वन। तो पाई की value three point one four upon four D one square. तो डी वन कितना है बच्चों, डी वन है दो ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी का स्क्वायर। आप कैलकुलेट कीजिए, इसको इससे डिवाइड कर लीजिए। सबसे पहले कैलकुलेटर निकाल लीजिएगा आप, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हम्म, हो जा भैया। हाँ, तो हमने किया three point one four divided by four, तो ये इससे कट गया zero point seven eight five में, ठीक है। तो zero point seven eight five twenty का होल स्क्वायर मतलब ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, अब आप मल्टीप्लाई कर दो, इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा दोस्तों थ्री वन फोर मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है। जब अपन ने डी वन लिया तो अपन को क्या मिला, ए वन मिल गया, मतलब एरिया वन। तो अपन लिख सकते हैं, चलो लिखता हूँ ना, यहीं पे लिख देता हूँ, डाटा आपको ज़रूरी है, ए वन। तो बच्चों ए वन कितना हो गया आपका, थ्री वन फोर मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है, बहुत अच्छे। अब इसी तरीके से अपन क्या निकाल लेंगे, area for section two, area for section two मतलब कि ए टू, तो ए टू हो जाएगा वही pi by four D two square. तो पाई की value three point one four upon four D two square, D two कितना बच्चों, डी टू है थर्टी, तो थर्टी का होल स्क्वायर। चलिए आप क्या कीजिए, पहले इसको इससे डिवाइड कर लीजिए, थ्री इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा point seven eight five, point seven eight five multiply thirty into thirty, तो ये आ गया friend seven zero six point five millimetre square. आप कर सकते हैं कैलकुलेशन, मुझसे अच्छा कर सकते हैं। चलिए तो आपने फिर यहाँ से निकाल लिया ए टू, कितना निकला seven zero six point five millimetre square. इसी तरीके से अपन एरिया थ्री निकाल लेते हैं। तो एरिया फॉर सेक्शन थ्री क्या हो जाएगा दोस्तों, A three is equals to pi by four D three square, मतलब कि three point one four upon four, ये कितना बच्चों, डी थ्री फिफ्टी है, तो फिफ्टी का होल स्क्वायर। आप इसको कैलकुलेट कर लो, अपने हिसाब से कर लेना, जैसे मैंने तरीका बताया वैसे भी कर सकते हो। मल्टीप्लाई फिफ्टी मल्टीप्लाई फिफ्टी, तो ये हो जाएगा 1962.5 मिलीमीटर स्क्वायर। तो बच्चों यहाँ से क्या निकल गया, एरिया थ्री निकल गया 1962.5 मिलीमीटर स्क्वायर। घबराना मत, एक बार में समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं हल्का सा रिकॉल कर देता हूँ, फिर आप नोट करना। अपन ने क्या किया, सबसे पहले डाटा निकाला, डाटा को कन्वर्ट किया, फिर अपन को स्ट्रेस निकालना था बच्चों। तो स्ट्रेस निकालने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो था एरिया निकालना। तो अपन ने क्या किया, अभी हर एक सेक्शन का क्या निकाल लिया फ्रेंड, एरिया निकाल लिया। तो जब हमने एरिया निकाला तो इस सेक्शन का एरिया ए वन कितना निकला, 314। इसका ए टू क्या निकला दोस्तों, इसका ए टू निकला 706.5 और इसका ए थ्री क्या निकला बच्चों, 1962.5। बस अपन ने अभी तक यही किया है कि हर एक सेक्शन का क्या किया बच्चों, सिर्फ और सिर्फ एरिया निकाला है, ठीक है। तो आप वीडियो को रोको, यहाँ तक लिखो, बनाओ, उसके बाद आप आगे देखना, ठीक है बच्चों। चलिए आप इसको नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। फिर बच्चों तो सबसे पहले अपन को क्या बोला था, स्ट्रेस ऑफ ईच सेक्शन, मतलब हर एक सेक्शन का क्या करना है अपन को, स्ट्रेस निकालना है। तो आइए निकाल लेते हैं। सबसे पहले निकाल लेते हैं stress at section one, at section one, section one के लिए। तो बच्चों स्ट्रेस का फॉर्मूला पढ़ा है ना आप लोगों ने, क्या पढ़ा है, stress is equals to P upon A. तो यहाँ देखिए सिग्मा वन ले लेते हैं इसके लिए, क्योंकि स्ट्रेस वन फर्स्ट सेक्शन के लिए पी तो कॉमन रहेगा, ये आपका हो जाएगा ए वन, ठीक है। पहले सेक्शन के लिए जो स्ट्रेस अपन ने सिग्मा वन मान लिया और पहले सेक्शन के लिए एरिया क्या है ए वन, पी तो कॉमन रहेगा सबके लिए, ठीक है दोस्तों। एरिया अलग है इसलिए अपन ने क्या ले लिया, ए वन ले लिया। आया समझ में? चलिए, तो पी की वैल्यू कितनी है, 35,000, और ए वन कितना निकला था, सेवन जीरो नहीं नहीं सेवन जीरो सिक्स नहीं, थ्री वन फोर निकला था, थ्री वन फोर। सिंपली अपन क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। तो अपन डिवाइड करेंगे 35,000 डिवाइडेड बाय 314, तो ये हो जाएगा बच्चों 111.46। इसकी यूनिट क्या होगी बच्चों, देखिए ये आपका हो जाएगा न्यूटन और एरिया था आपका मिलीमीटर स्क्वायर, तो न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है बच्चों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, स्ट्रेस एट सेक्शन टू, ठीक है कि दूसरे सेक्शन में क्या स्ट्रेस होगा, तो इसके लिए भी फॉर्मूला अपना सिग्मा टू हो जाएगा P upon A two, P upon A two, ठीक है फ्रेंड। चलिए तो पी कितना है हमारा, पी है 35,000 और ए टू क्या निकला था हमारा, ए टू निकला था seven zero six point five, seven zero six point five. Simply आप डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो 35,000 डिवाइडेड बाई 706.5, तो ये आ गया 49.53 न्यूटन पर M M square. I hope समझ में आ रहा हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए तीसरी चीज़ अपन निकाल लेते हैं, क्या, स्ट्रेस एट सेक्शन थ्री, कि इस वाले सेक्शन में क्या स्ट्रेस जनरेट होगा। तो आपको पता है ना स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, पी अपॉन ए। तो यहाँ पे अपन थर्ड सेक्शन के लिए निकाल रहे हैं, इसलिए सिग्मा थ्री और आपका ये हो जाएगा ए थ्री। पी कितना है दोस्तों, पैंतीस हज़ार बटे ए थ्री कितना निकला था, one nine six two, one nine six two point five. तो आप इसको फिर से डिवाइड कर लीजिए, पैंतीस हज़ार डिवाइडेड बाई वन नाइन सिक्स टू। कहीं गलती वलती हो तो यार तुम लोग सुधार लेना, ठीक है। थोड़ा आ, दिक्कत होता है यहाँ पे लाइव क्लास में कैलकुलेट करने में, अगर कभी हो भी जाए गलती तो आप लोग सुधार लेना। तो फ्रेंड अपन ने स्ट्रेस क्या किया हर एक सेक्शन में निकाल लिया, तो हमारा ये पार्ट वन कंप्लीट हो गया। सेकंड पार्ट में अपन को क्या निकालना है, टोटल चेंज इन लेंथ, तो अपन उसकी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप इसे नोट कर लो दोस्तों, तब अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड, तो अपन ने स्ट्रेस हर एक सेक्शन का निकाल लिया। दूसरा अपन को क्या निकालना था, एक्सटेंशन, मतलब कि चेंज इन लेंथ। तो दूसरा अपन को क्या निकालना था, एक्सटेंशन निकालना था, जिसे अपन क्या बोल सकते हैं बच्चों, जिसे अपन बोल सकते हैं टोटल चेंज इन लेंथ। तो देखिए मैंने आपको कंसेप्ट बताया था ना कि जब भी कोई बार आपस में सीरीज में कनेक्टेड हो तो चेंज इन लेंथ क्या करते हैं अपन, सबका अलग अलग निकाल के क्या करते हैं, ऐड करते हैं। मतलब इसका क्या चेंज इन लेंथ होगा, इसका क्या चेंज इन लेंथ होगा और इसका क्या चेंज इन लेंथ होगा, तीनों क्या करेंगे अपन अलग अलग निकालेंगे, तीनों को ऐड कर देंगे। तो क्या मैं लिख सकता हूँ, del L is equals to del L one, del L two, del L three, मतलब change in length in one, change in length in two and change in length in three. देखो पहला क्वेश्चन है, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन फिर समझ में आने लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए तो आ, क्या मैं लिख सकता हूँ डेल एल वन का फॉर्मूला? आप सबसे पहले ऐसे लिख लो फॉर्मूला, पी एल ए ई, ये होता था ना चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला। क्या होता था चेंज इन लेंथ का formula, del L is equals to P L upon A E. तो सिर्फ अभी मैं वही लिख रहा हूँ, इसके लिए भी यही लिख दो, P L upon A E, P L upon A E, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड अपन क्या करेंगे, इसमें वन और टू लगाएंगे, सेक्शन वन के लिए वन, सेक्शन टू के लिए टू। तो सेक्शन देखिए पी और ई तो सभी के लिए कॉमन है, देखिए पी और ई क्या है सभी के लिए कॉमन है, तो पी और ई में आपको वन टू का इस्तेमाल नहीं करना है, जो अलग है सिर्फ उसके लिए। तो अलग क्या है, लेंथ अलग है, तो इसके लिए एल वन, एल टू और एल थ्री का यूज़ करेंगे। और अलग क्या है, एरिया अलग है, तो A one, A two, A three. बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो कॉमन है इसमें मत लगा देना P one, P two, P three. अगर कभी लोड अलग हुआ तो उसके लिए अपन P one, P two, P three लेंगे, लेकिन अभी हमारा लोड क्या है, लोड हमारा कॉमन है, मतलब क्या है, सेम है। अलग क्या है, लंबाई और एरिया। तो लंबाई को L one, L two, L three ले लिया और एरिया को A one, A two, A three ले लिया, ठीक है।
अब आप यहाँ पे देखो P और E क्या कर सकते हैं अपन, कॉमन ले सकते हैं। तो आप यहाँ से P और E को कॉमन ले लो, तो बचेगा क्या, L one by A one, L two by A two और L three by A three. अगर आप कॉमन नहीं लेते हो तो आपका कैलकुलेशन बहुत लंबा हो जाएगा, फंस जाओगे आप, ठीक है। तो आई होप ये समझ में आया हो आपको, change in length in one, change in length in two and change in length in three. अपन ने क्या किया, पी अपॉन ई क्या किया, कॉमन ले लिया। अब अपन क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे और इसका आंसर निकालेंगे। तो चलिए सबसे पहले अपन वैल्यू पुट करते हैं। पी की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, पी की वैल्यू दी हुई है पैंतीस हज़ार, तो ये आपका पैंतीस हज़ार। ई कितना दिया हुआ है, ई दिया हुआ two point one ten to the power five. इसको भी एक्सपेंड करेंगे, तोड़ेंगे भी। एल वन कितना है, एल वन देखिए ये वाला लीजिएगा, दो सौ मिलीमीटर कन्वर्ट कर दिया था ना। और ए वन कितना था, ए वन है आपका थ्री वन फोर। एल टू क्या है, एल टू है बच्चों टू फिफ्टी, और ए टू कितना है seven zero six point five, seven zero six point five. L three कितना है बच्चों, एल थ्री है टू टू जीरो और A three one nine six two point five. चलिए आगे बढ़े। बस अपन ने क्या किया अभी तक, वैल्यू को पुट किया है। अब हमारा इधर का काम खत्म हो गया है तो अपन इसको मिटा देते हैं, थोड़ा अपन को स्पेस मिल जाएगा तो कैलकुलेट कर पाएंगे। तो पैंतीस हज़ार टू पॉइंट वन, क्या मैं लिख सकता हूँ टेन की पावर फाइव को एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पावर टेन टू पावर फाइव को लिख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच वन में। चलिए इसको डिवाइड कीजिए, दो सौ divided by three one four, दो सौ डिवाइडेड बाई थ्री वन फोर, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स थ्री सिक्स। सिर्फ तीन डिजिट तक लेना, उसके आगे मत लेना। फिर इसको इससे डिवाइड करो, two fifty divided by seven zero six point five, तो ये हो जाएगा zero point three five three. Plus इसको ले लो टू ट्वेंटी को, two twenty divided by one nine six two point five, थोड़ा सा आगे पीछे होता है आंसर, एकदम एग्जैक्ट मत परेशान होना कि एग्जैक्ट आंसर आएगा। अपन ने इसको डिवाइड किया ये है, इसको डिवाइड किया ये है, इसको डिवाइड किया ये आया। मैं क्या तीन जीरो से इस तीन जीरो को मैंने क्या किया, काट दिया, तो ऊपर बचा पैंतीस और नीचे बचा two point one into two point one into एक सौ, दो सौ दस। अब क्या करो, इनको ऐड कर लो, तो point six three six, six three six plus point three five three plus point one one two. अपन ने क्या किया, इनको ऐड किया तो ये आया दोस्तों वन पॉइंट वन जीरो वन।
आगे बढ़ते हैं, इनको डिवाइड कर लो सबसे पहले, तो thirty five divide by two one zero, ये आ रहा zero point one six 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 multiply one point one zero one, अब आपका आंसर आ जाएगा। तो point one six six multiply one point one zero one, one point one zero, कभी टिपाता है कभी नहीं टिपाता, अलग ही मोबाइल है यार ये। Zero point one eight three millimetre, ये आपका क्या है आंसर। फ्रेंड कैलकुलेशन ऐसे ही करना, थ्रोली तोड़ कर, ठीक है। तो ये आपका क्या निकल गया, टोटल चेंज इन लेंथ कितना निकला, पॉइंट वन एट थ्री। ठीक है फ्रेंड, आई होप समझ में आया होगा। आप इसे नोट करो, फिर अपन एक और क्वेश्चन करते हैं जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो। चलिए फ्रेंड, अब इसी के तरीके का एक और क्वेश्चन करते हैं ताकि आपका पूरा बेसिक क्लियर हो जाए। इस क्वेश्चन से आप अपने पूरे बेसिक्स को क्लियर कर लेना। देखिए बोर्ड पे मैंने क्वेश्चन लिखा है, सबसे पहले क्वेश्चन लिखकर आप क्या करो, रीड कर लो। चलिए, तो आई होप फ्रेंड आपने क्वेश्चन को रीड कर लिया होगा। तो आपको क्वेश्चन में क्या दिख रहा है कि तीन चीज़ आपस में कनेक्टेड है, तीन बार आपस में क्या है, कनेक्टेड है, और एक लोड लग रहा है पैंतीस सॉरी एक सौ साठ किलो न्यूटन का। तो आपको बताना है, देखिए मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ, कैलकुलेट द टोटल इलोंगेशन। तो मैंने इलोंगेशन के बारे में आपको बताया था कि इलोंगेशन मतलब क्या, चेंज इन लेंथ आपको निकालना है शोन इन फिगर, जो कि फिगर में दिया हुआ है। आपको ई दिया हुआ है कितना, 2.1 point one into ten to the power five newton per millimetre square. चलिए तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आप खुद से मान लो, क्योंकि सेक्शन नहीं दिया हुआ है तो आप इसे मान लो कि ये सेक्शन वन है, ये सेक्शन टू है और ये सेक्शन थ्री है बच्चों। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं कि एक लोड बाहर की तरफ जा रहा है। देखो एक लोड कहाँ जा रहा है, बाहर की तरफ जा रहा है 160 किलो न्यूटन का। और आपको पता है कि जब लोड बाहर की तरफ जाए तो आप लोड को क्या लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं। तो डाटा में सबसे पहले ई आप लिख लो, यहाँ पे कितना प्यार से दिया हुआ है, कितना 2.1 point one into ten to the power five newton per millimetre square. आपको ये दिया हुआ है लोड, मतलब कि P कितना, 160 किलो न्यूटन। मैंने आपको बताया था ना किलो न्यूटन को अगर न्यूटन में कन्वर्ट करना है तो किलो न्यूटन को अगर आपको न्यूटन में कन्वर्ट करना है तो आप टेन टू दी पावर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आपने क्या किया, इसमें टेन टू दी पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये किसमें हो गया आपका, न्यूटन में हो गया। ठीक है, अब कन्वर्जन भी अपन क्या करते हैं, करते चलते हैं। ये सेक्शन वन की लंबाई है एल वन ट्वेंटी सेंटीमीटर, इसको क्या लिख सकते हैं, 200 मिलीमीटर। 10 से मल्टीप्लाई कर दो, सेंटीमीटर किसमें बदल जाएगा, मिलीमीटर में। एल टू कितना है बच्चों, थर्टी सेंटीमीटर, इसको लिख सकते हैं 300 मिलीमीटर। एल थ्री ट्वेंटी सेंटीमीटर मतलब कि दो सौ मिलीमीटर। ये देखो फाई दिया हुआ है, आप ऐसे देखोगे ना फिगर में ऐसा एक फाई दिया हुआ है, तो फाई का मतलब बच्चों होता है डायमीटर। फाई का मतलब क्या होता है, डायमीटर। आप हमेशा ध्यान देना, कंफ्यूज मत करना। इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपको डाया दिया हुआ था, लेकिन इसमें क्या दिया हुआ है, फाई दिया हुआ है। तो आप समझ जाओ कि फाई का मतलब क्या होता है, डायमीटर होता है। तो क्या आप लिख सकते हो डायमीटर वन, इसका देखो पहले सेक्शन का लिखेंगे डी वन, तो ये है सिक्स सेंटीमीटर मतलब कि साठ मिलीमीटर। दूसरा लिखेंगे डी टू मतलब क्या, थ्री सेंटीमीटर मतलब कि थर्टी मिलीमीटर। तीसरा लिखेंगे डी थ्री सिक्स सेंटीमीटर मतलब कि साठ मिलीमीटर। चलिए तो आपको निकालना है टोटल चेंज इन लेंथ। तो टोटल चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला क्या होता था, पी एल अपॉन ए लगाएंगे ना, तो यहाँ पे ए नहीं है, मतलब आपको हर एक सेक्शन का एरिया निकालना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहला काम क्या है आपका, एरिया निकालना, उसके बाद तो अपन निकाल ही लेंगे। तो अपन निकाल लेते हैं ए वन, एरिया सेक्शन वन के लिए pi by four D one square. तो पाई की value three point one four upon four, D one कितना है, डी वन है सिक्सटी, तो ये हो जाएगा सिक्सटी का होल स्क्वायर। अब सिर्फ आपको क्या करना है, कैलकुलेटर चलाना है। आइए थोड़ा सा कैलकुलेटर चला लें। आप क्या करना है, इसको पहले डिवाइड कर लेना, तो ये कट जाता है इससे ज़ीरो पॉइंट सेवन एट फाइव। चलिए मैं थोड़ा सा इसको बता दूं, सिक्सटी का स्क्वायर मतलब सिक्सटी इंटू सिक्सटी, तो point seven eight five in point seven eight five, इसमें कभी ना कभी गलती होगा, मैं पॉइंट टिपता हूँ टिपाता ही नहीं है यार। Seven eight five into sixty into sixty, क्या है भाई अल्लाह जाने, two eight two six millimetre square. देख लेना बच्चों चेक करके सही है कि नहीं है, मैं एक बार फिर से चेक कर लूँ, seven eight five sixty into sixty, ठीक है। अपन हम निकाल लेते हैं ए टू, तो यहाँ पे डाटा लिख लो ना, ए वन आपको मिल गया कितना, ए वन मिल गया two eight two six millimetre square. A two का फॉर्मूला वही हो जाएगा pi by four D two का होल स्क्वायर, तो पाई की value three point one four upon four D two का होल स्क्वायर, डी टू कितना है थर्टी, थर्टी का होल स्क्वायर। तो आप इसको कैलकुलेट करो, point seven eight five multiply thirty multiply thirty, तो ये हो जाएगा seven zero six point five millimetre square.
तो ये आपका क्या हो गया, A two seven zero six point five millimetre square. अब आपका बात आ गया ए थ्री का। तो देखो यहाँ पर ही क्या है बच्चों, डायमीटर वन और डायमीटर थ्री इक्वल है। तो जब डायमीटर वन और डायमीटर थ्री इक्वल है तो एरिया वन और एरिया थ्री भी क्या होगा, इक्वल होगा। तो थोड़ा सा ध्यान रख लोगे तो आपका कैलकुलेशन में समय बच जाएगा, वरना फिर आप वही करोगे, क्या करोगे फिर pi by four D three square, और जब वैल्यू पुट करोगे तो आंसर आपका यही आएगा, कितना, two eight two six millimetre square. तो थोड़ा सा ध्यान रख लोगे तो आपका हल्का सा समय बच जाएगा, two eight two six millimetre square. तो आप नोट करो, ठीक है। अपन ने सिर्फ और सिर्फ क्या किया, थोड़ा सा रिकॉल ले लो, सिर्फ और सिर्फ अपन ने यूनिट कन्वर्जन किया और एरिया निकाला है, क्योंकि एरिया का फॉर्मूला, एरिया अपन का यूज़ होगा कहाँ पे, चेंज इन लेंथ में। तो थोड़ा आप रेस्ट भी लेना, ऐसा नहीं कि कंटिन्यू पढ़ते ही चले जाना। आप इसको नोट करो, पानी वानी पियो, फिर कंटिन्यू करो। चलिए फ्रेंड, आपने नोट कर लिया होगा तो अब इसे सॉल्व कर लेते हैं। अपन को निकालना था टोटल चेंज इन लेंथ, ठीक है, मतलब वही इलोंगेशन, अपन वही लिखते हैं simple, total change in length, elongation बोला था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो डेल एल को क्या लिख सकते हैं, del L one, del L two, del L three. इसका मतलब क्या है, change in length in section one plus change in length in section two plus change in length in section three. कि वन में कितना चेंज हो रहा है, टू में कितना चेंज हो रहा है और थ्री में कितना चेंज हो रहा है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले फॉर्मूला लिख लेना। चेंज इन लेंथ का फॉर्मूला होता है P L upon A E plus दूसरे के भी लिए P L upon A E, तीसरे के भी लिए पी एल अपॉन ए ई। तो देखो आप ध्यान दो कि पी और ई क्या है आपका कॉमन है, मतलब सभी के लिए है, ठीक है। तो पी और ई आपका पी और ई ही रहेगा, बदलेगा क्या, देखो लंबाई और एरिया क्या है, हर सेक्शन के लिए अलग अलग है। तो पहले सेक्शन के लिए लंबाई एल वन, दूसरे के लिए एल टू और तीसरे के लिए एल थ्री, और एरिया में पहले के लिए ए वन, दूसरे के लिए ए टू और तीसरे के लिए ए थ्री। तो ऐसे आपको क्या करना, ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ें। पी और ई आप कॉमन ले लीजिए, पी और ई आप कॉमन ले लीजिए, बचेगा L one upon A one, L two upon A two, L three upon A three. ये आपका क्या हो गया, बच गया। अब सिर्फ आपको वैल्यू पुट करना और कैलकुलेट करना है। तो चलिए मैं फटाक से कर देता हूँ आपके लिए। पी है कितना, पी है एक सौ साठ into ten to the power three, E कितना है two point one ten to the power five, L one दो सौ, A one two eight two six, L two, L two है आपका तीन सौ और ए टू, ए टू है seven zero six point five, और ए थ्री सॉरी पे एल थ्री दो सौ और A three two eight two six, two eight two six. तो क्या मैं लिख सकता हूँ एक सौ साठ इंटू ये आपका टेन टू द पावर थ्री को एक हज़ार, और इसको मैं लिख सकता हूँ टू पॉइंट वन, एक दो तीन चार पाँच। काट कुट करेंगे अभी, इसको पहले करते हैं। तो देखिए दो सौ को डिवाइड करना है, दो सौ डिवाइडेड बाई टू एट टू सिक्स, ये हो रहा है zero point zero seven zero. ठीक है फ्रेंड, आगे बढ़ते हैं। अब इसको इससे डिवाइड करते हैं, तीन सौ डिवाइडेड बाई seven zero six point five, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर टू फोर। इसको करते हैं दो सौ डिवाइडेड बाई टू एट टू सिक्स, तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन जीरो। तो ये तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, ऊपर कितना, और एक जीरो ये और एक जीरो ये कैंसिल, ऊपर बचा सोलह। टू पॉइंट वन इंटू टेन करोगे तो ये आपका हो जाएगा twenty one. Two point one into ten करोगे तो आपका ट्वेंटी वन हो जाएगा। इनको ऐड कर लो। आई होप ये कटा ना हो, अगर कट गया हो तो ध्यान रखना कि तीसरा वैल्यू भी पॉइंट जीरो सेवन जीरो है। तो point zero seven zero, point zero seven zero plus point four two four plus point seven zero seven, sorry zero seven zero, zero seven zero. ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, कभी गलती हो जाए तो खुद से सुधार लेना। मेरा काम सिर्फ आपको मेथड सिखाना है, ना कि कैलकुलेट करना। तो सोलह को डिवाइड कर दो इक्कीस से, तो ये जितना आ रहा है इसको मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट फाइव सिक्स फोर से, तो ये आ रहा zero point four two nine millimetre. ये आपका आंसर है। और एक बात समझ लो कि सोम में आंसर कभी मैच नहीं करता है। हो सकता है मेरा शाहिद अफरीदी का आंसर इतना आ रहा हो और मेरा शोएब अख्तर का आंसर पॉइंट फोर टू एट आ रहा हो, और मेरा एक और बच्चा है इजहार, उसका आंसर आर हो सकता है कि फोर टू सेवन आ रहा हो। मैं फिर से सॉल्व करूँ तो हो सकता है ये फोर पॉइंट ऐसा कुछ भी, मतलब आप मान के चलो कि आंसर वेरी होता है। आंसर क्या होता है, वेरी होता है। अगर पॉइंट फाइव सही तो पॉइंट फोर नाइन भी सही, पॉइंट फाइव वन भी सही, हमेशा आपका आंसर सेम नहीं होता है। तो सोम में आंसर्स का रेंज होता है, एग्जैक्ट आंसर कभी भी नहीं होता है, क्योंकि डिपेंड करता है कि वो डिवीज़न कितने तक लिया है। क्योंकि देखिए अपन ने डिवीज़न यहाँ पे थ्री पॉइंट तक लिया है, हो सकता है कोई चार पॉइंट तक लिया हो तो उसका आंसर क्या होगा, अलग अलग होगा। ठीक है, तो आंसर का रेंज होता है। अगर ये आंसर पॉइंट फोर टू नाइन है ना, तो इसका रेंज आप मान के चलो जीरो पॉइंट फोर टू फाइव से लेकर जीरो पॉइंट फोर थ्री फाइव तक में सभी क्या हैं, सही हैं। ठीक है, और कोई कोई दो डिजिट तक लेगा तो वो जीरो पॉइंट फोर टू ही लिखेगा या तो जीरो पॉइंट फोर थ्री ही लिखेगा। ठीक है, तो आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। बहुत अच्छा लेक्चर था ये, आप प्लीज़ अच्छे से देखना वीडियो को यार, प्लीज़ शेयर करो, सब्सक्राइब करवा दो एक हज़ार, ताकि मैं लाइव क्लास ले पाऊँ। कितनी बार मैं बोलूँ आपको, चलिए कोई बात नहीं, आप इसे नोट कीजिए, फिर मिलते हैं अपन अगले क्लास में। Take care.